Hello everyone, welcome to channel the CMA academy. और आज हम करने वाले हैं direct tax. Direct tax में आज हम करेंगे income from salary. Income from salary में तीन हेड हैं, सॉरी income फ्रॉम salary में तीन सेक्शंस हैं, सेक्शन 15, सेक्शन 16 एंड सेक्शन 17। ये तीन सेक्शंस हैं हमारे income फ्रॉम salary में। Direct tax में कुल मिला के पांच हेड हैं। ये पांचवे का हम फर्स्ट हेड करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें जानना पड़ेगा कि बेसिक एलिमेंट ऑफ salary क्या होती है, salary के बेसिक एलिमेंट क्या होता है, salary किसको मिलता है, salary के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट होना चाहिए, ये हमें देखना है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली बात बोलता है कि basic element of salary, salary के बेसिक एलिमेंट क्या-क्या हैं। सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा कि salary किसको मिलता है। Salary मिलता है payer, payer देता है पेई को। Payer and payee must have employer and employee relationship. Okay, payer मतलब जो, अ, रुपए या salary पे करेगा, किसको? पेई को। पेई यहाँ पे क्या है, एक एम्प्लॉय है। Employee मतलब जो Employer के लिए काम करता है वो Employer होता है, वो Employee होता है। और यहाँ पे payer पेई को पैसे देगा, इसी वजह से Employer Employee को पैसे देगा। Salary में दो चीज़ें इम्पॉर्टेंट होती हैं, पहला Employer और एक Employee relationship होना चाहिए, तभी जाके आपको salary मिलेगी। ये पहला पॉइंट है, इसलिए मैंने यहाँ पे स्टार लगाया है। स्टार लगाने का मतलब यही हुआ कि Employer अगर Employee की relationship है, Employer और Employee की relationship है, तब जाके आपको salary मिलेगी, वरना नहीं मिलेगी। पहला स्टार की बात हम लोगों ने कर लिया। Now second बोलता है payment must have been made by employer in such a capacity. Payment must have been made, payment कौन बनाएगा? Employer बनाएगा। इन सच कैपेसिटी, उसी कैपेसिटी में होना चाहिए पेमेंट देने के लिए, ठीक है। Now note 1, salary किसको मिलेगा, salary किसको नहीं मिलेगा, इसके बारे में और थोड़ा हम चर्चा करेंगे, then उसके बाद हम अपने सेक्शंस, सेक्शंस पे आएंगे। Note 1, salary received by a partner from its firm shall be shall not taxable as salary.
अब आप ये बोलोगे जो पार्टनर को salary मिलती है वो पार्टनर को वो salary हमारे इसमें, अ, salary हेड में टैक्सेबल किया जाएगा। नहीं, पार्टनर और फर्म में Employer और Employee का relationship नहीं होता। फर्म अलग है और पार्टनर अलग है, दोनों में अलग-अलग relationship होता है। फर्म अलग होती है, पार्टनर अलग होता है, तो इसी वजह से दोनों में, अ, Employer एंड Employee का relationship नहीं होता। लेकिन जो पार्टनर को salary मिलता है वो salary में टैक्सेबल नहीं होगा, ये टैक्सेबल होगा पीजीबीपी में, क्योंकि ये पार्टनर एक फर्म में काम करता है तो फर्म ये पीजीबीपी माना जाएगा। ठीक है, because there is no employer and employee relationship between the firm and partner, और ये टैक्सेबल हो जाएगा पीजीबीपी में। कहाँ पे टैक्सेबल होगा? पीजीबीपी में। पीजीबीपी में हम लोगों ने सेक्शन किया था सेक्शन 28, उसमें ये डिफाइन किया गया है कि पार्टनर को फर्म से मिलने वाली salary उसको हम पीजीबीपी में हम टैक्सेबल करेंगे। ठीक है, मैंने आपको अभी बताया था ऊपर वाले पॉइंट में कि अगर कोई salary पे करता है किसी व्यक्ति को तो उसके पास Employer और Employee का relationship होना चाहिए, तभी वो salary salary माना जाएगा, वरना नहीं माना जाएगा। ठीक है, इसी केस में फर्म और पार्टनर का कोई relationship नहीं था, मतलब Employer और Employee का relationship नहीं था, तो इसीलिए इसको salary नहीं माना जाएगा ना। सेकेंड पॉइंट, सेकेंड पॉइंट में क्या बोलता है, अगर पेंशन रिसीव्ड हुआ है किसी विडो को या लीगल हायर को, किसके, डिसीज्ड Employee के, डिसीज्ड Employee के विडो को अगर पेंशन रिसीव हुई हो या फिर लीगल हायर को रिसीव्ड हुआ हो, जो Employee ने नॉमिनी बनाया होगा जिसको, चाहे अपनी पत्नी को बनाया होगा या किसी लीगल हायर को, अपने बेटे को, अपनी बेटी को, या फिर किसी और को जो लीगल हायर बनाया होगा। ठीक है, is not taxable as a salary. Pension हम salary को नहीं मानेंगे अगर किसी डिसीज्ड Employee के तौर पे मिला हो किसी विडो को या लीगल हायर को। As no employer and employee relationship exist between payer and payee. मतलब पेई का मतलब है जिसको वो salary या पेंशन जिसको वो रिसीव्ड हो रहा है, जिसको वो पेंशन रिसीव्ड हो रहा है। मान लो पेंशन यहाँ पे विडो को रिसीव्ड हो रहा है, अब एक विडो Employee तो है नहीं जो Employer को, Employer के लिए काम करता है, Employee के लिए काम करता है, ठीक है, Employer के लिए काम करता है। काम कौन करता है विडो का? हस्बैंड। विडो का हस्बैंड काम करता है जो अभी डिसीज्ड है, बीमार है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम है उसे।
डिसेबल हो गया है, तो इसलिए उसे डिसीज्ड नाम दिया गया है। तो इसीलिए यहाँ पे कोई Employer और Employee का relationship नहीं है, तो इसीलिए वो जो अमाउंट पेंशन रिसीव्ड हुआ है उसको हम income फ्रॉम अदर सोर्स में टैक्सेबल करेंगे, ना कि salary में टैक्सेबल करेंगे। However such amount shall be taxable as income from other source. उसको हम अदर सोर्स में टैक्सेबल करेंगे जो पेंशन विडो या लीगल हायर को रिसीव्ड हुआ होगा। ठीक है, अब हम आते हैं अपने नोट थ्री में। नोट थ्री में क्या बोलता है, अगर कोई रेमुनरेशन रिसीव्ड हुआ है बाय जज, जज मतलब जो कोर्ट के जज होते हैं, is taxable under the head of, head of salary even though they are not having an any employer. अगर वो Employer नहीं है तो वो salary टैक्सेबल नहीं की जाएगा। फोर्थ पॉइंट क्या बोलता है, salary फ्रॉम फॉर्मर, प्रेजेंट और prospective employer is chargeable to tax under the head of salary. ठीक है, नाउ अब हम अपने सेक्शंस पे आते हैं। सेक्शन 15, फर्स्ट सेक्शन है ये हमारा सेक्शन 15। सेक्शन 15 क्या बोलता है, salary is chargeable to tax either on due basis. Salary कब चार्ज होगा, आइदर ऑन ड्यू बेसिस या रिसिप्ट बेसिस, और on a receipt basis, whichever is a earlier, जो पहले हो वो हमारी salary कहलाएगी। Hence taxable as a salary and includes क्या क्या है। यहाँ पे मैंने दो बातें बताई हैं, दो दूसरे कलर से मैं इसे लिखता हूँ। Salary चार्ज हो जाएगी कब, either on due basis, receipt basis, whichever is a earlier, whichever is a earlier, उसे हम salary टैक्सेबल कर देंगे। ठीक है, salary जब जब चार्ज की जाएगी जब रिसीट या ड्यू बेसिस दोनों में से जो पहले रिसीव्ड होगा वो उसे हम salary चार्ज करेंगे। चलिए नीचे कुछ पॉइंट लिखा है उसको हमें पढ़ना है। पहले यहाँ पे बोल रहा है एडवांस salary. मान लो किसी Employee ने अपने Employer से बोला कि मुझे एडवांस salary चाहिए, मुझे कुछ ज़रूरत है, कुछ काम है उससे, तो एडवांस salary तभी देगा वो Employer, कुछ काम होगा तभी, ऐसे फालतू में देगा नहीं। अब यहाँ पे एडवांस salary पहले ही मिल गया, साल ख़त्म होने से पहले, तो यहाँ पे लिखा है on receipt basis. Advance salary जो होती है वो ऑन रिसीट बेसिस पे होती है, मतलब Employer ने अपने Employee को अब उसे दे दिया, रिसीव हो गया Employee को, तभी यहाँ पे लिखा गया रिसीट basis. Salary paid in advance is taxable under the head of salary in the year of receipt. जिस ईयर में salary को रिसीव किया गया है उसी ईयर में हम स-, अ, उसी ईयर में हम इसको टैक्सेबल करेंगे। किसकी बात कर रहा हूँ मैं? एडवांस salary की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे आता है आउटस्टैंडिंग salary, मतलब ड्यूज़ की बात हो रही है। अब यहाँ पे ड्यूज़ की बात होगी, मतलब जो बकाया है। आउटस्टैंडिंग का मतलब होता है जो बकाया है, जो आउटस्टैंडिंग रह गया अभी तक Employer ने अपने Employee को दिया नहीं है। तो यहाँ पे क्या बोलेगा, अगर आउटस्टैंडिंग salary है तो यहाँ पे बोलेगा ऑन ड्यू बेसिस। क्या होगा यहाँ पे? On due basis. Salary falling due is a taxable under the head of salary in the year which is a fall due. जिस टाइम पे ये ड्यू हो जाएगा, जिस टाइम उसको ड्यू हो जाएगा ये salary, उस टाइम पे इसको हम टैक्सेबल कर देंगे, ठीक है। जिस टाइम पे ड्यू हो जाएगा उस टाइम इसको हम टैक्सेबल कर देंगे। एडवांस salary में था, जिस टाइम में रिसीट हो जाएगा उस टाइम पे हम इसको, अ, टैक्सेबल कर देंगे। अब हमारा एक थर्ड पॉइंट है, उसे हमें पढ़ना है, arrear of salary. Arrear salary का मतलब क्या है, पढ़ते हैं। Any increment in salary with retrospective effect which have not been taxed in a past, such arrear will be taxed in the year in which it is allowed. Arrear salary are taxable on receipt basis. मान लो, इसका मतलब मैं आपको समझाता हूँ, किसी, अ, salary में हमारी कोई इंक्रीमेंट हो गई, salary में कुछ इंक्रीमेंट हो गया हमारे, ठीक है, रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से, ठीक है। अब salary में जब इंक्रीमेंट होगा, जब वो अरियर हमको मान लो कि salary में इंक्रीमेंट हुआ लेकिन इंक्रीमेंट अमाउंट अभी तक हमको मिला नहीं है, अरियर है मिला नहीं है, इसका मतलब है कि जब वो इंक्रीमेंट हमको मिलेगा तब हम उसको, अ, टैक्सेबल करेंगे। यहाँ पे लिखा है ना, arrear salary are taxable on receipt basis, मतलब जब रिसीव होगा तभी हम उसे टैक्सेबल करेंगे, ठीक है। Now advance salary versus advance against salary का मतलब क्या होता है यहाँ पे, ये हमको जानना है। एडवांस salary और एडवांस अगेंस्ट salary का मतलब क्या है। Advance salary is taxable under section 17 sub section 1 and clause E के बारे में। अब सेक्शन 17 हमको पढ़ना पड़ेगा, मतलब ये डेफिनेशन के बारे में। सेक्शन 17 1 जो हमारा डेफिनेशन है, whereas advance against salary is treated as a loan hence not taxable under the salary. Advance against salary का मतलब है salary के अगेंस्ट अगर हम लोगों ने कोई एडवांस लिया है तो वो लोन कहलाएगा और वो salary के हेड में टैक्सेबल नहीं होता है, वो आप समझ लीजिए, ठीक है ना। अब हम अपने आगे बढ़ते हैं।
कंप्यूटेशन ऑफ टैक्सेबल Salary का मतलब क्या है? मतलब यहाँ पे हमको Salary कंप्यूट करना पड़ेगा। कंप्यूट कैसे करेंगे उसके लिए ये फॉर्मेट है, ये फॉर्मेट हमको याद होना चाहिए। इसके बिना पे हम इसको याद, अगर इसको याद नहीं किया तो हमारा Salary नहीं निकल सकता। तो कंप्यूटेशन ऑफ टैक्सेबल Salary ये फॉर्मेट है। इस फॉर्मेट में आपको सारे पॉइंट लिखने हैं जो अभी हम लोगों ने ऊपर पढ़े हैं। बाकी पॉइंट्स को हम नेक्स्ट लेक्चर में अच्छे से कवर करेंगे। इन सभी लेक्चर्स को मैं बारी बारी से समझाऊंगा, इन सभी को एक एक लेक्चर में एक एक पॉइंट समझाऊंगा, ठीक है। चलिए सबसे पहले यहाँ पे बोल रहा है basic salary. Basic salary का मतलब यहाँ पे बोल रहा है कि जो Salary आपको मिलती है, मतलब Salary का मतलब ये नहीं, Salary का मतलब है ये सब इंक्लूड होता है इसमें, इसमें ये सब इंक्लूड होता है। Salary का मतलब है। basic salary का मतलब है जो सिर्फ आपको काम का मिलता है, जिसमें डीए अलाउड ना हो, बोनस कमीशन अलाउड ना हो, अरियर एडवांस Salary अलाउड ना हो, arrear salary bonus and commission allowed ना हो अगर इफ़ एनी है तो। अदर अलाउंसेस कोई भी है, ऐसे कोई अलाउंसेस जो आपको कंपनी प्रोवाइड कर रही है, अगर ऐसे कोई अलाउंसेस मिल रहा है वो अलाउड ना हो। मतलब इनको छोड़ के जो नीचे दिए गए हैं सब पॉइंट है, इनको छोड़ के, इनको सबको छोड़ के अगर आपको सिर्फ ये वाले मिल रहे हो, अगर सिर्फ ये मिल रहा हो basic salary, जैसे अगर आपके पिता किसी कंपनी में काम करते हैं तो उनकी सैलरी स्लिप मांग लीजिए, उनकी सैलरी स्लिप में देखोगे आप basic salary लिखा होगा, डीए लिखा होगा, ये सब लिखा होगा। तो जो basic salary है वो यही basic salary है जो सिर्फ मिलता है उनको basic salary, मतलब उनकी तनख्वाह इतनी है। बाकी उनको डीए वगैरह मिला के, जिसे हम डियरनेस अलाउंसेस कहते हैं, डीए का मतलब यहाँ पे है डियरनेस अलाउंस और डियरनेस पे, दोनों भी बोलते हैं यहाँ पे हम इसको। फिर एक बोनस भी मिलता है, अगर कंपनी में अच्छा खासा फ़ायदा हुआ तो बोनस देता है कंपनी, कमीशन भी देता है कंपनी। अब आपको एडवांस Salary चाहिए तो एडवांस Salary भी मिल जाती है, अरियर ऑफ Salary हो जाती है। अदर अलाउंसेस के बारे में हम अच्छे से पढ़ेंगे। फिर अदर अलाउंसेस में एग्जम्पशंस भी है, रिटायरमेंट बेनिफिट्स हैं, बहुत सारे हैं रिटायरमेंट बेनिफिट, उसमें एग्जम्पशंस भी हैं, ठीक है। कंपनी अपने एम्प्लॉय को परक्विजिट भी देती है, जिसे हम फैसिलिटी भी कहते हैं। उसके बाद हमारा यहाँ पे ग्रॉस Salary आ जाता है, जिसमें से हम डिडक्शन माइनस करते हैं सेक्शन 16 का। इसमें से हम डिडक्शन माइनस करते हैं सेक्शन 16 का। इसको हम सेक्शन 16 सब सेक्शन 1 ए बोलते हैं, सब सेक्शन 2 बोलते हैं, सब सेक्शन 3 भी बोलते हैं, ठीक है। स्टैंडर्ड डिडक्शन पहले 40,000 था, अब यहाँ पे 50,000 आ गया अमेंड होके, ठीक है। तो हमको अब 50,000 मान के ही चलना है। तो ये आज का हमारा पूरा लेक्चर था जिसमें हम लोगों ने बेसिक पॉइंट कुछ कवर किए हैं Salary के। नाउ नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको एक पॉइंट समझाना है, वो कौन सा पॉइंट है, ड्यू बेसिस और रिसीप्ट बेसिस का एक क्वेश्चन समझा दूंगा, जिससे कि आप पूरा कंसेप्ट समझ जाओगे कि ड्यू बेसिस और रिसीप्ट बेसिस का मतलब क्या होता है। देन उसके बाद हम अपना इस फॉर्मेट पे आएंगे। इस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग मुझे आपको पहले अलाउंसेस कराने हैं, फिर आपको मुझे अलाउंसेस करा अलाउंसेस कराने के बाद मुझे आपको रिटायरमेंट बेनिफिट कराना है। इस दोनों में कम से कम दो दो लेक्चर लगेंगे, दो से तीन लेक्चर लगेंगे और इसके प्रैक्टिकल लेक्चर की अलग ही बात है। ठीक है, अलाउंसेस समझाने हैं, अलाउंसेस में प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी कराने हैं, रिटायरमेंट बेनिफिट कराना है, रिटायरमेंट बेनिफिट के प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी कराने हैं। तो कम से कम चार से पाँच लेक्चर इसमें लग जाएगा। देन उसके बाद हम अपने परक्विजिट्स पे आएंगे। परक्विजिट पे कम से कम पाँच या छः लेक्चर लगेंगे, क्योंकि परक्विजिट्स की लिस्ट ज़्यादा लंबी है, कम से कम पंद्रह या सोलह पॉइंट्स हैं, जिसको अच्छे से एक्सप्लेन करना है, समझाना है। तो पाँच लेक्चर इसमें और पाँच लेक्चर इसमें, दस लेक्चर कम से कम इसमें लगेगा और प्रैक्टिकल क्वेश्चन के लिए कम से कम चार लेक्चर, तो आपको कुल मिला के फिफ्टीन लेक्चर लगेंगे इन अ सैलरी के हेड में। और उसके बाद अगर टाइम मिला तो कुछ हम आर टी पी और एम टी पी भी करेंगे। ठीक है ना, अभी के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप चैनल पर नए आए हैं। और हम एक टेस्ट कंडक्ट करने वाले हैं direct tax का, अगर आप चाहते हैं टेस्ट हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट में करके बताइए कि आप टेस्ट रखिए ज़रूर। ठीक है, थैंक यू सो मच।